ओम नमः शिवाय। नमस्कार दोस्तों, हमारी YouTube channel Gyan Sagar and Vastu tips में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको मार्गशीर्ष अमावस्या के दिन किए जाने वाले कुछ खास उपायों के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, मेरा दावा है कि इन उपायों को करने से आपका कैसा भी कर्ज हो, आप उसे सरलता से छुटकारा पा सकते हैं। साथ ही साथ माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने का भी उपाय इस वीडियो में बताया गया है। दोस्तों, इन उपायों को सही तरीके से जानने के लिए वीडियो को अंत तक देखें। साथ ही साथ आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। दोस्तों, आइए जानते हैं इन उपायों के बारे में। दोस्तों, 26 नवंबर को मार्गशीर्ष यानी अगहन मास की अमावस्या है। इस माह को भगवान श्री कृष्ण का स्वरूप माना गया है, इसलिए इस दिन श्री कृष्ण की विशेष रूप से पूजा की जाती है। इस माह की अमावस्या का महत्व काफी अधिक है। इस दिन की पूजा पाठ शीघ्र अतिशीघ्र फल प्रदान करती है। दोस्तों, मंगलवार और अमावस्या के योग के कारण इस दिन आपको हनुमान जी की पूजा विधि विधान से करनी चाहिए और पूजा में हनुमान जी के सामने सरसों के तेल का दीपक जलाना चाहिए और हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। अगर संभव हो तो सुंदरकांड का भी पाठ कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आप कर्ज से मुक्ति पाना चाहते हैं तो इस दिन आप शिवलिंग पर शहद से अभिषेक करें और भगवान शंकर को लाल रंग का पुष्प अर्पित करते हुए भगवान शिव से अपने कर्ज से मुक्ति पाने की प्रार्थना करें। दोस्तों, यदि आप माता लक्ष्मी और धन प्राप्ति के लिए उपाय करना चाहते हैं, यह उपाय काफी शीघ्र फल प्रदान करने वाला है। दोस्तों, उपाय इस प्रकार है। मार्गशीर्ष अमावस्या के दिन एक सुपारी और एक सिक्के को रक्षा सूत्र लाल रंग के धागे से बांधकर किसी पीपल के पेड़ के नीचे रखाएं और रखने के पश्चात आप उसी पीपल के पेड़ से एक पत्ता तोड़कर घर लाएं। अब इस पत्ते को गंगा जल से शुद्ध कर अपनी तिजोरी में माता लक्ष्मी के तस्वीर के सामने रख दें। ऐसा करते हुए माता लक्ष्मी से आप खुद पर और अपने परिवार पर हमेशा कृपा रखने की प्रार्थना करें। दोस्तों, इस उपाय को करने से आपको वर्ष भर माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी और आपकी आर्थिक तंगी, आर्थिक समस्याएं दूर होंगी। धन्यवाद दोस्तों।